नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Ayurveda tips पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में, चेहरे पर निखार लाने और झुर्रियां मिटाने का सबसे प्राचीन उपाय अपनाएं और अधिक से अधिक शेयर करें। दोस्तों, हम अपने चेहरे को गोरा करने के लिए ना जाने कितने उपाय करते रहते हैं और कई तरह के केमिकल युक्त प्रोडक्ट को अपने चेहरे पर लगाते रहते हैं, लेकिन इससे कुछ फायदा नहीं होता और हमारी त्वचा को नुकसान जरूर होता है। और यदि हम सभी तरह के केमिकल वाले प्रोडक्ट को अपने नाजुक से चेहरे पर लंबे समय तक लगाते हैं तो ज्यादा देर तक इसके साइड इफेक्ट भी देखने को मिलते हैं ज्यादा देर लगाने के बाद। यह प्राचीन काल से उपयोग में ली जाने वाली सबसे कारगर प्राकृतिक औषधि है, जिसके बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं, जिसका प्रयोग करके आप अपने चेहरे को सुंदर बना सकते हैं। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आए हैं जिसके इस्तेमाल से आपको कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा और चेहरा भी दूध की तरह निखर जाएगा। तो आइए दोस्तों जानते हैं इसके लिए आवश्यक सामग्री। चंदन का पाउडर, दूसरा दूध और तीसरा शहद। अब जानते हैं दोस्तों इसको बनाने की विधि और लगाने की विधि। सबसे पहले दो चम्मच चंदन के पाउडर को एक चम्मच दूध में मिलाकर अच्छा सा पेस्ट बना लें। यदि और गाढ़ा बनाना है तो पेस्ट में थोड़ा सा बेसन का प्रयोग आप कर सकते हैं। उसके बाद जब मिश्रण गाढ़ा बने और अच्छे से मिलकर पेस्ट तैयार हो जाए, तब उसमें एक चम्मच साफ और शुद्ध शहद डालें और फिर इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिला दें। मिश्रण को तुरंत चेहरे पर न लगाएं, इसे पहले थोड़े समय के लिए किसी ठंडी जगह पर रख दें या फ्रिज में भी रख सकते हैं और फिर 10 मिनट के बाद अपने चेहरे पर अच्छे से लेप को लगा लें और पूरी तरह से चेहरे को ढककर सूख जाने दें। जब लेप चेहरे पर सूख जाए तब उसे ठंडे पानी से अच्छी तरह से धो लें और किसी खुरदरे तौली से रगड़कर पोंछ लें। जब तक आप इस नुस्खे को करते हैं तब तक चेहरे पर किसी भी प्रकार की क्रीम या तेल का प्रयोग आपको नहीं करना है, वरना आपको इसका प्रभाव नहीं देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आप भी इस नुस्खे का प्रयोग करके अपने चेहरे को बना सकते हैं सुंदर और चमकता हुआ। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।